Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, जहां बात आती है NVMe की और M.2 की, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं सभी लोग। तो इन दो पॉइंट्स पे डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ SSD और हार्ड ड्राइव पे भी कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हार्ड ड्राइव से। तो देखिए हार्ड ड्राइव आपको साढ़े तीन इंच की देखने को मिल जाएगी, जो साटा के अलग अलग मॉडल के साथ कनेक्ट होती है, अलग अलग इंटरफेस होता है सभी का। साथ ही साथ आपको एक ढाई इंच की हार्ड ड्राइव देखने को मिलेगी, जिसका साटा थर्ड बोलते हैं इस वाले इंटरफेस को, इसके साथ ये कनेक्ट हो जाती है। तो फोर के विंडोज़ और सॉफ्टवेयर वगैरह लोड कर रहे हैं तो इस तरह के वर्क के लिए आपको zero point one two one point seven M B per second की स्पीड ये नॉर्मली निकाल के देती है। लिखने को तो बहुत कुछ लिख दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पे सिक्स जी बी पर सेकेंड लिखा है बहत्तर सौ आर पी एम का। ये सिक्स जी बी पर सेकेंड की अगर स्पीड अगर देती तो जाहिर सी बात है SSD की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो अब बात करते हैं SSD के बारे में। SSD होती है ढाई इंच की, टू पॉइंट फाइव इंच। ये जो कनेक्ट रहती है जिस केबल को, उसको बोला जाता है साटा थर्ड। तो इसमें ये जो है दो पोर्ट्स होते हैं, दोनों को यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है। फिर जो है साटा के थ्रू स्पीड आपको देखने को मिलती है। फोर के पे काम कर रहे हैं, विंडोज़ और सॉफ्टवेयर लोडिंग का काम कर रहे हैं, तो इस तरह के वर्क में आपको नॉर्मली पचास से ढाई सौ एम बी पर सेकेंड की स्पीड आपको SSD प्रोवाइड करा के देती है। SSD की बात करें, इसकी प्राइसिंग आपको हार्ड ड्राइव के मुकाबले ज़्यादा देखने को मिलती है। एक सौ बीस जी बी का ये स्पेस है, पंद्रह सौ निन्यानवे देखने को मिल रहा है, और इतने में आपको पाँच सौ जी बी का हार्ड ड्राइव देखने को मिल जाता है। देखिए साटा थर्ड की मैं बात कर रहा था तो साटा थर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है, इंटरफेस ये होता है, और यहाँ भी देखो सिक्स जी बी पर सेकेंड लिखी हुई है स्पीड, जो आपकी हार्ड ड्राइव में भी सेम देखने को मिल रही थी। तो हार्ड ड्राइव और अगर SSD दोनों छः जी बी पर सेकेंड की स्पीड देती तो बात ही क्या होती, SSD लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। तो फिलहाल जो है जो मैं स्पीड बता रहा हूँ वो तो इतनी स्पीड जो है लिख देते हैं, लेकिन इतना पे आपको वर्क नहीं मिलता है। बढ़ते हैं आगे, बात करें M.2 की, तो देखिए मेन यहाँ पे क्वेश्चन आता है M.2 और NVMe में क्या डिफरेंस होता है। बहुत से लोग M.2 NVMe में अंतर नहीं समझ पा रहे हैं, अधिकतर लोग कंफ्यूज रहते हैं। तो मैं आपको M.2 और NVMe जो इस तरह से वर्ड्स आते हैं आपको और आजकल अधिकतर इस्तेमाल हो रहे हैं, तो इनमें जो है आपको मेन जो टेक्निकल नॉलेज है वो आपको बताने जा रहा हूँ। M.2 की बात करें तो ये दो तरह से डिवाइड होती है, दो प्रकार से। इस सॉकेट की अगर बात करेंगे सबसे पहले तो इसको बोला जाता है बी की। तो बी की में यहाँ पे दो तरह से जो है आपकी ये, तो ये जो है कटी हुई होती है दो प्रकार से, यहाँ पे दो साइडों से यहाँ पे कटी हुई होती है। देखिए एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। और इसमें जो पी सी आई ई का स्लॉट होता है तो P C I E three point zero into two bus standards, ये वाले जो है आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है। और जो दूसरा वाला सॉकेट होता है उसको बोला जाता है एम की, इसमें आपको सिर्फ एक जगह जो है कटा हुआ आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे P C I E three point zero into four bus standards आपको देखने को मिलेंगे, यानी इसमें आपको टू स्टैंडर्ड, इसमें आपको फोर स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे। यानी कि इस वाली चिप के मुकाबले ये वाला जो है चिप आपको डबल परफॉर्मेंस देगा।
आप जानते हैं अगर आपने M.2 या NVMe देखी होगी तो ये रैम की तरह ही बिल्कुल दिखती है और ऑन बोर्ड ये फिक्स हो जाती है और वहीं से जो है बहुत ही ज़्यादा स्मूथली ये जो है सिस्टम को परफॉर्मेंस देती है। जो साटा के थ्रू SSD यूज होती हैं उनमें केबल के थ्रू परफॉर्मेंस जाती है, जो थोड़ा कहीं ना कहीं इफेक्ट होता है। कि M.2 NVMe लगाने का फ़ायदा ये है कि आपको ऑन बोर्ड स्पीड बहुत तेज़ी से सुपरफास्ट देखने को मिलती है। तो ये वाला सॉकेट अभी कम इस्तेमाल हो रहा है, ये वाला P C I E three point zero into four bus standard का ये वाला अब चलन में आ चुका है। सबसे ज़्यादा आपको इस वाले मॉडल पे देखेंगे, आज की दौर पे NVMe बन रही हैं आपके सब इस वाले स्टैंडर्ड पे बन रही हैं P C I E three point zero into four. तो यहाँ पे देखिए P C I four point zero generation की भी इसी सॉकेट पे आपको देखने को मिल जाती है। देखिए ये जो है यहाँ पे लिखा भी है M.2 interface है थ्री पॉपुलर मॉड्यूल्स स्पेसिफिकेशंस, यानी कि तीन स्पेसिफिकेशंस जो सबसे ज़्यादा यूज हो रहे हैं वो हैं बाईस बयालीस, बाईस साठ, बाईस अस्सी। ये आपने यहाँ तक देखा। और सबसे ज़्यादा कॉमन जो है वो है बाईस अस्सी, यानी कि बाईस अस्सी सबसे ज़्यादा कॉमन है जो अधिकतर यूज होता है। देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है बाईस अस्सी और ये भी आपकी बाईस अस्सी पे बनी हुई है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो बाईस लिखा हुआ है इसका मतलब होता है विद, यानी कि इसकी जो है चौड़ाई, और जो 80 लिखा हुआ है तो इतनी जो है इसकी लेंथ होती है। अब इसको देखते हैं थोड़ा और आसानी से समझने के लिए मैं आपको और अच्छी तरह से समझा देता हूँ। तो देखिए इंटरफेस यहाँ पे आपके सामने आ चुका है। एक जो है सॉकेट है बाईस तीस, एक है बाईस बयालीस, एक है आपका बाईस साठ, एक है आपका बाईस अस्सी और एक है आपका बाईस एक सौ दस। तो ये सबसे ज़्यादा बड़ा साइज है, इससे ज़्यादा M.2 बड़ी देखने को नहीं मिलती है। जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि यहाँ पे जो फर्स्ट डिजिट है, यहाँ पे दो नंबर लिखे हुए वो आपकी बताती है चौड़ाई के लिए, और जो लास्ट के दो डिजिट हैं वो आपको बताते हैं लंबाई के लिए। तो जो सबसे ज़्यादा कॉमन साइज है वो आपका ये वाला है बाईस अस्सी सबसे ज़्यादा कॉमन है, इसी पे ही सबसे ज़्यादा आज के टाइम पे बन रही हैं। जो बाईस है वो आपकी है यहाँ से लेके यहाँ तक की चौड़ाई, और जो अस्सी यहाँ पे दिखी गई है वो तो आपको यहाँ से लेके यहाँ तक की ये आपको अस्सी देखने को मिलती है। अस्सी क्या है, एम एम में है, ये सब एम एम में आपको देखने को मिलता है। तो जितना भी लंबाई और चौड़ाई हो गई ये आपकी एम एम में देखने को मिलती है। तो देखिए यहाँ पे जो इंटरफेस दिया गया है, तो यहाँ पे जहाँ पे दो कटिंग आपको देखने को मिलती है M.2 में, तो वहाँ पे आपको बोला जाता है कि वो है बी वाला की, उसको कॉमनली बोला जाता है। और जहाँ पे आपको सिंगल M.2 देखने को मिल रही है कटिंग, वो NVMe में आती है, यानी कि एम की उसको इंटरफेस बोला जाता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, जहाँ पे दो आपको दिख जाएँ तो वो कम स्पीड की होगी और बी टाइप की वो होगी। जहाँ पे आपको एक कटिंग देखने को मिलेगी वो एम की होगी और वो आपको NVMe मेन वाली होती है। उसी पे ही आपकी जनरेशन फोर और फाइव तरह की जो आने वाली हैं वो सब जो है आपको इसी पे ही आपको वर्क करते हुए मिलेंगी, जहाँ पे आपकी सिंगल ये स्लॉट कटा हुआ देखने को मिलेगा। तो देखिए M.2 लोग कहने क्यों लगे, M.2 इसलिए कहने लगे जिस प्रकार से देखिए आपकी तलवार होती है, तलवार एक कवर में रखी जाती है, इसको म्यान बोला जाता है। उसी प्रकार जो है तलवार ना बोल के उसके कवर को ही हम इस्तेमाल करने लगे, म्यान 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 हर जगह ऐसी बोलने लगे।
टेक्निकल भाषा में भी इसी तरह से जो है वर्ड चलने लगा है। M.2 दरअसल एक सॉकेट होता है जो Motherboard के अंदर होता है। तो M.2 जो सॉकेट होता है जो Motherboard के अंदर होता है उसी को ही सभी लोग कहते हैं M.2। इसको भी M.2 कहने लगे। तो जो सॉकेट होता है वो मेन दरअसल वही M.2 होता है। फिलहाल जो है आजकल सभी लोग इसको ही M.2 बोल रहे हैं। तो अभी तक अगर आपने पूरा वीडियो देखा है तो अभी तक आप समझ चुके होंगे कि आपका जो M.2 जो कही जा रही है सिंगल वर्ड में, वो स्पीड जो है उसकी थोड़ी कम है। NVMe जहाँ पे लिखा हुआ है M.2 word के साथ प्लस किया हुआ है NVMe, तो वहाँ पे आपको स्पीड जो है बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। तो देखिए यहाँ पे भी अगर हम एक कुछ इमेज को देखें तो NVMe यानी कि नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक्सप्रेस, इसको ये बोला जाता है फुल फॉर्म में। NVMe M.2 ये वर्ड जो है इकट्ठा लिखा हुआ आता है। जहाँ भी आपको M.2 NVMe मिलेगा वहाँ आपको सिंगल ये कटी हुई एक ज़रूर ये दिखाई देगा। यहाँ पे इस तरह से एक स्लॉट होगा कटा हुआ चिप के ऊपर, और जहाँ पे सिंगल आपको खाली M.2 ही लिखा हुआ होगा, देखिए यहाँ पे लिखा है M.2 SSD, तो यहाँ पे देखिए आपको दो कटिंग यहाँ पे नज़र आ रही है, एक यहाँ पे कटिंग है, एक यहाँ पे कटिंग है। तो ये वाला अभी सबसे ज़्यादा चलन में है और इसी पे ही देखिए जनरेशन फोर की भी ये हीट सिंक के साथ बनी हुई ये M dot two N V M E बनी हुई है। तो जहाँ पे M dot two N V M E बोला जाए तो वहाँ आप समझ जाइए कि वो सबकी सुपर फास्ट अभी के लिए है। और जहाँ सिंगल वर्ड हो M.2, चाहे Motherboard में भी लिखा हो, तो पहले कंफर्म करिए कि उस Motherboard में M dot two N V M E भी लिख जाएगी, तब जाके उस Motherboard को आप परचेस करें। और M.2 interface और स्पीड की अगर बात करें तो देखिए जो साटा के थ्रू आती है तो देखिए आपने देखा सिक्स जी बी पर सेकेंड आपकी हार्ड ड्राइव पे भी स्पीड लिखी हुई थी और SSD पे भी स्पीड लिखी हुई थी। और P C I three point zero into two ये वाला जो बैंडविड्थ पे स्पीड है वो आपकी सोलह जी बी पर सेकेंड की आती है, यानी कि ये इसको आप M.2 भी कह सकते हो। और ये जो आपका P C I E three point zero into four है इसको आप M dot two N V M E बोलेंगे। तो यानी तो ये जो है वर्ड आपको M dot two N V M E लगाने के बाद बत्तीस जी बी पर सेकेंड इसकी स्पीड मानी गई है बैंडविड्थ की। ट्रांसफ़र रेट देखिए साटा के थ्रू जो केबल के थ्रू अगर आप परफॉर्मेंस लेते हैं छः सौ एम बी पर सेकेंड का आपको नॉर्मल SSD दे रही है निकाल के, और आपका जो M.2 है दो जी बी पर सेकेंड और NVMe चार जी बी पर सेकेंड की स्पीड लगभग दे रही है। फास्टर की बात करें तो देखिए मान लीजिए एक SSD जो परफॉर्मेंस दे रही है उससे तकरीबन दुगना परफॉर्मेंस आपको M.2 निकाल के देगी और SSD के मुकाबले सात गुना परफॉर्मेंस आपका NVMe देगी। और जो अब NVMe generation four की आ रही है और उससे भी आगे की आ रही हैं वो और भी ज़्यादा तगड़ा आपको परफॉर्मेंस निकाल के देंगी। तो फ्रेंड्स इस टॉपिक को मैंने अधिकतर पूरा कवर कर लिया है, क्योंकि कमेंट आ रहे थे कि सर M dot two N V M E में आज तक जो है डिफरेंस समझ में ही नहीं आया, तो मेरे दिमाग में आई कि उन्हें एक वीडियो ही बना दिया जाए। तो अब भी अगर कोई कमेंट छूट गया हो तो कमेंट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, वहाँ कमेंट करिएगा। जो डाउट अगर आपके रह गए हैं तो आने वाले वीडियोज़ में कहीं ना कहीं मैं बोल के या फिर सेपरेट वीडियो बना के आपके डाउट और ज़्यादा क्लियर मैं कर दूंगा। तो फ्रेंड्स आपका सपोर्ट आना चाहिए, आपका सपोर्ट बहुत ज़रूरी है मेरे लिए। आप सपोर्ट अगर बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा जो है मैं और मेहनत करूंगा आपके लिए। तो फ्रेंड्स अपना ख्याल रखें, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।